आसलाम अमने को मैं ताड़ी होस्स जोया बलोच और संगत साधे शोयश ताला वेलकम असा अज गेनते हैं एक दिल चस्प आवाज सुरीली आवाज और ताड़ी जानी पहचानी आवाज असला गेनते हैं वही मशूर मरूफ सिंगर सिंगर जफर इकबाल जफरी साहब आओ इनना अलगाली करेने बाद इजगप शब थिंदी राशी पहले इनना अलगाली करेने और सुन दे मजए मजए दे सौंग असलाम लेकुम क्या हाले ठीक हो जी वालिक मसलाम में बिल्कुल ठीक हूँ, आप कैसी है? अलहम्दिलला ताको मेरी जबान समझाने भी है जी बिल्कुल आ रही है, मैं बेसिकली मेरा तालुक पंजाब से है अच्छा माशयला चाच चुन देने, इस करके कोई ज्यादा इश्यू नहीं है मैं अच्छा चलो ठीक है, वाल मैसरा एक की अले साँ ये लेकिन आप उर्दू भी बोलें पीच में थोड़ा बहुत यहां के लोगों का भी खयाल करने हैं थोड़ा बहुत भी ज्यादा ज्यादा विल्कुल विल्कुल जी सारे को जफर इकबाल जफरी साथ बहुं ही अच्छे महमान है वेटें और माशाळला मेकू गाइड किते ने पहले महमानें जिना ने मेकू गाइड किते बहुं अच्छा लगे जी जफर इकबाल जफरी साथ कितने अर्से तु तु साहे सि मैं तीस साल का लगता नहीं हो नहीं मैंने एक्षिली बहुत चोटी एज से स्टार्ट किया था जी जी और बस वो लॉकिली मेरे एल्बम्स आते रहे हीट होते रहे जी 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 तो उसके बाद फिर सारे माशाला अभी तक अच्छा तारे आवा में तकरीबन कितना सॉं कोई अंदाज आई में तुका छोड़ो सॉंग्स का तो मुझे नहीं पता मेरे जो ओडियो एल्बम्स है ना जी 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 एल्बम्स उसकी तादात तकरीबन असी से नवे एल्बम्स हैं अच्छा असी तो नवे एल्बम्स इना दा पब्लिक एज रिलीस थी चुके और माशा या वला देखें कोई नव कोई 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 इस होता है जी बिलकुल ऐसे ही है ठीक है न तो मैं जब शोबिस के अंदर में आया न तो मैं बहुत छोटा था अच्छा जी बहुत छोटा था और नाथ पड़ी थी मैंने नाथ अच्छा नाथ से जी तो बस फिर उत से सिलसला आए तो बस जहां चांस मिल जाए आपको पता है इनसान को आर्टिस को आगे बढ़ने के लिए उसको एक रास्ता चाहिए होता है जी बिलकुल रास्ता आपका लगत था जी तो बस वो अल्ला का शुकर है कि मुझे फिर कैसिट कंपनीज ने अपरोच किया तो और सबसे पहला एल्बम ही सुपर डूपर हिट हो जाए जी बिलकुल ऐसे ही है तो मेरा ऐसे ही हुआ था वो चूँकर कवर सॉंग्स थे और वो मिलियन्स में उसका जी जी माशाल्ला जानते हैं सबको पता है उन्हीं दिनों में मिलियन्स में ये स्टोरी पहुँच गई थी वो अपका पहँचान बन गया पहला जी वह उसको पहली आदी आपकी पहँचान सब कुछ पहला एल्बम ही चले बाते हैं तो बात में करते रहेंगे तुह स Performed उर्दू नाल मेंक्स बुलेशू जफरकबाल जफरी साथ आए बठेन इनना अदब करेशु इनना नाल भी थोड़ी जब थोड़ी अर्दू बुलेशू नहीं मैं भी सराई की बुले साँ तुसी में चाहा हूँ आए गाल थाई वल बुले साँ जी जी आपा जफरी साब तुसाब टी खुबसूरत वादत में को एक सॉंग सुना लियो अब मैं एक्शली आपको पहले बताना चाहरा हूँ कि यह जो सॉंग्स मैंने स्लेक्ट किये ह है यह सॉंग्स बैसिकली दूसरे आर्टिस्टों के पहले हो चुके हैं अल्रीड ना काफी हिट सॉंग्स हैं तो मैं उनको समझ लेंकि उनके इन गानों को मैं उनको ही ट्रिभ्यूट कर रहू हूं हुइं, उनको honor दे रहा हूँ कि उनके यह गाने क्डाशने हमें आखे ल नहीं, अल्लापाक ने आपको भी शोहरत दी है, क्रेड़िट आपको भी जाता है, यह बहुत बड़ा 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 है, जी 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 सराही की लर्णविज में गाने का कोई भी इसमें, ऐसा कोई वर्डिंग में कुछ उबर नीचे तो आई रीली फिल सॉरी मैं फेर्ट सौंग कटोला याद आवे ना आजमाया याद आवे ना कटोला याद आवे ना आवे ना बेवफा में गूँ जा जा रुलायाए उस बेवफा में गूँ जा जा रुलायाए मैं बागल हाँ तुनू दिल विट बसायाए आजो मायाओ लो लो वित आजए जा रुब्यू जा रुफलायाए आजो मायाओ लो पींड़ करडो हुलायाँ जा रुफलायाई कर दो कर दो कर दो कर दो कजमाया याद आवे ना कड़ोला याद आवे ना कड़ोला याद आवे ना कड़ोला याद आवे आवे ना कर दो ना कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो झाल झाल कई वेले दिल थीनदाएं उसनू सदाडी माँ कई वेले दिल थीनदाएं उसनू सदाडी माँ जी में उस भुला छोड़ाएं मैं भी भुला देखा कजमाया याद आवे ना कढ़ोला याद आवे ना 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 वावाव आपने तो माशाओला सराइकी में जो सौंग गाया बहुत अच्छा गाया या अच्छा साथ-साथ मैं सब्सक्राइकी마े भी क।ूंट करूंगी हमें सब्सक्राइकी जाए कभी का ख़या करने पड़ेगे सराइकी कभी आपने गाया मानने सराइकी आपका ओध्री तीट एक पेरियंस है या कभी पहले भी स्टार्ट किया मेरे का community का तो फिर companies भी उसी टाइप का काम दे रही होती है, बिलकुल ऐसी है, हलांके मैंने सिंधी भी किये है, अच्छा आपने सिंधी लेंगविच में किये हैं, जी जी मैंने बिलकुल बड़ा frequently मैंने किये हैं, और वो उसका वो जो उसका जो अंदर का point है, वो मैं बताऊंगा नहीं मैंने कैसे की, मैंने उसको उर्दू में लिखा, और उसका जो pronunciation है, वो इतना fluent था, वो इतना accurate था, कि उनके अपने जो सिंधी लोग हैं, आर्टिस्ट हैं, वो भी इस बात के लिए बड़े परिशान थे, कैसे इतना accurate accent तुमने किया है, यह बात की बात है, यह बताऊंगा यह राज बाद में खोलूँगा मैं, तो राज अभी तक आपने खोला नहीं है, नहीं वो, मकसद हो कोई ऐसी बात नहीं देखें, लिखा हुआ तो हम पढ़ लेते हैं, लेकिन उसको प्रिजेंट करना जो है न, डिफिकल्ट है, यह बाता है, यह बाता है, आप उसकी प्र यह सराइकी, मतलब आपने लाइफ में सिर्फ तीन मरतबा यह सौंग आए, और सिंधी भी आपको, और सिंधी भी आपको करना पड़ा, कभी आपने, मतलब ऐसे हुआ कि कभी आपने पश्टो किया हो, यह पश्टो भी एक किया मैंने, अच्छा आपको सबसे ज़्यादा कौन से लगी, सराइकी, पश्टो, सिंधी, उड़्टो तो बैसे हमारे कोम जबान है, देखी यह जो सिंधी है और सराइकी है, यह बेसिकली आपस में टच करती है, पंजाबी, सिंधी और सराइकी, यह तीनों टच करती है, और पश्टो तो आपको पता है, बारा सो मील एक आर्टिस के लिए यह किसम का समझने बड़ा टफ टाइम होता है, जब आप पॉपलर होते हैं, तो उस पॉपलरिटी को देखते हुए फिर वो तमाम लेंग्विजिस के लोग आपको अपरोच करते हैं, जी बिलकुल, सब पसंद करते हैं, फिर अपरोच करते हैं, जब आपके साथ बैठेंगे, आपको तयारी करवाएंगे, आपका लहजा सही करवाएंगे, और उसमें फिर यह होगा, तो बस उनोंने मैंने का कि आप सिरुप मुझे यह करें, आप मुझे यह उर्दू में लिखवा दें, तो मैंने गाय छे ऐल्बम कियें, मैंने सिंदी के, म लेकिन उसका यही था कि अपनी जबान में जब आप लिख लेते हैं तो फिर आप एजी हो जाता है, आप बोल रहे होते हैं, अर्दू ही बोल रहे होते हैं उनकी जबान में, बिल्कुल बिल्कुल, सिंदी में, जैसे वह एक उसमें गाना था, पांजे पुरान दोस्तं के कर लिया करों, जैसो को आप लिख लिय तो आप का यह स्काए ना, जैसे सबस्क्राम कर लेगए जाए ili अगर आप कोई काम कर रही हैं, या आप करना चाहती है, ये सीकना बहुत ही अच्छा है, आप स्टूडियो में हैं, और आपकी कोई रिकॉर्डिंग है, कुछ भी है, तो ये बहुत ही पॉजिटिव एक प्रैक्टिकल एक बात मैं आपको बता रहूं कि इसमें मेरे लिए मैं बिलकुल कुलैप्स हो गई, बरना आज शमन अली साहब के मुकाबले पे मैं गा रहा होता, नहीं आप भी आप माशाला आप सीनियर हैं, और सीनियर सीनियर ही होते हैं, और मैंने तो काफी अरसे से आपको सुना है, मैंने तो अभी आप से बहुत ज़्यादा जो फैन्स बैठें आपको देखने के लिए, जो जड़े सारे सराइकी हिन, सराइकी संगत दे लोगों, मैं आकसा के उर्दू मैं बुलेनी आइना नाल करता, तो आपको कोई भी मसला कहना है, आज वला इना किनों सौंग सुन दें, नेक्स्ट भी सराइकी है? नहीं, पंज जी, जी, कम्प्लीट 12 अलबम, और्दू-Punjabi गानों के, लेकिन बहुत हिट हुए, उनमें एक अलबम था, दिल्दा जानी, जी, दिल्दा जानी, यानि आपके दिल का जो बॉइफरेंड है, अब लगी बहुत निशाने पे, तो मैडम का एक गाना है, उनके आखरी दिनो के गानों में से ये गाना है, की दम दा परोसा, यार, आई लाइक एट, जी, आप सुना दीजिए, आए, एदे कम भी अवले, इसक एख ब्याआ, आउ्ड कर रहक है, आउड आउड, इसक एप ब्यावला, जी देपेश, डिल्या। पैजान्दा कक्छडदान पल्ले की दम दपरोसा यार दम आवे नावे कि दम दपरोसा यार दम आवे नावे कि दम दपरोसा यार दम आवे नावे चट चगड़ते करिये प्यार कि दम दपरोसा यार दम आवे नावे कि दम दपरोसा यार दम आवे नावे किसे नू की कैना यारी आपे में लाए ये इश्क तेरेने किता मैंनू शुदाई वे किसे नू की कैना यारी आपे में लाए ये इश्क तेरेने किता मैंनू शुदाई वे कि दम दपरोसा यार दम आवे नावे कि दम देरेने लाए ये अखियां के तेनल लाणा बड़ा सोखा हुंदा आए अखियां के तेनल लाणा बड़ा सोखा हुंदा आए अखियां के तेनल लाणा बड़ा सोखा हुंदा आए आए नाए पल्दा कोई इत बार आए नाए पल्दा कोई इत बार दम्म आवे नावे किसे नू की कैना यारी आपे मेलाई ये इश्क तेरेने किता मैनू शुदाई वे किसे नू की कैना यारी आपे मेलाई ये इश्क तेरेने किता मैनू शुदाई वे आरज रज करिये प्यार आरज रज करिये प्यार दम्म आवे नावे कि दम्दा परोस्तायार माशाला की दम दा परोसा यार दम आवे नावे दम आवे नावे माशाला की दम आवे नावे नावे ना परोला। आरे फेवरिट फेवरिट सौंग भी आख सोनें दे रासू जी जाफर इकबाल जाफरी साफ बहुं अच्छा लगदा भी शोद में तो पता हिन लगदा भी या टाइम गुजर दा लेते में को भी बहुं अच्छा लग रहा जी थैंक यू I really feel like speaking in सराइकी लेंगविज में इन्शाला दो महिने बाद आपको फुल तयार मेलूंगा मैं एक्छली रिकॉर्डिंग्स करूंगा ना सराइकी सौंग्स की तो उसके लिए फिर मैं प्रॉपर जो नॉमल रिकून के वर्ड्स है ना तो उसको डेफिनिटली I have to learn क्योंके फिर आपको पता है लाइफ शोज में जाना पड़ता है ना तो उसके लिए one have to be you know ready गुट जी जफर एक बाद जफरी साब दे माशाला बहुं ही हेट वॉल्यम गेन बहुं ही हेट सॉंग गेन और इननने बहुंग ज़्यादा वॉल्यम एल्बम केते हैं तक the same thing तक maximum I think 80 जी 80 to 90 albums है 80 to 90 80 albums official है लेकिन 90 unofficial इसलिए है के sometime ऐसा होता है के company कहती है चेजी हमने 14 songs करने 14 गाने 14 songs तो उन चौदा गानों के बाद फिर जब थोड़ा सा दिल में कोई गड़बड आती है न तो वो कहते हैं कि आप एक्स्ट्रा दो तीन गाने कर दें कर दें तो उसमें यह कि कोई गाना हमको अगर अच्छा नहीं लगेगा at the time of release तो हम we can always change that songs तो हम लोग कर देते थे थे हमारे दिमाग में यह होता ही नहीं था कि I mean that's going to be another album वो रेड़ी कर लेंगे दो दो तीन तीन गाने के अलबम के ज्यादा होके तो फिर अनफिशली वो 90 हो गए good जी अपह सुनते से जफर इकपल जफरी साब के नो ह厚bिया सॉंग जी जफर इकपल जफरी साब गप्षिप होती रएगी मैंने आपसे ठेस सारा बहत सार एंटर्वियो लेना है आप मुझे सॉंग सुना दे अब हम कौन सा सॉंग सुनने वाले हैं अब हम गारे हैं जी हमारे पाकिसान के एक बहुत बड़े लेजंड स्टार हैं लेजंड सिंगर है लाला अतालला इसाखेलवी साहब माशाओला ठीक है और इस गाने को आबदा परवीन ने आबद जी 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 तो ये चुँके मुझे अच्छा लगा तो मैंने का कि ये उन लोगों को एज़ा रिस्पेक्ट और अउनर के तौर पे I must sing this ठीक है तो जोक रांजन दे जाना जोक रांजन दे जाना नाल मेरे कोई चले नाल मेरे कोई चले चले, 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 चले मिन तां कर दी पेरी पॉंदी मिन तां कर दी पेरी पॉंदी जाना पे आ मेनू कले जाना पे आ मेनू कले नाल मेरे कोई जले नाल मेरे कोई जले जाना पेरी पॉंदी जे कोई खबर मित ना दिले आवे जे कोई खबर मित ना दिले आवे हत दे देंडिया चले हत देंडिया चले नाल मेरे कोई चले नाल मेरे कोई चले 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 जे कोई यी झाथ मान दूरा चले मिन तां कर दी पैरी पांदी जाना पे आ मेनू कले जाना पे आ मेनू कले नाल मेरे कोई चले नाल मेरे कोई चले क्ये हुसेन फकीर निमाना कहे हुसेन फकीर निमाना साइस नेड़े घले साइस नेड़े घले नाल मेरे कोई चले नाल मेरे कोई चले जो के रांजन दे जाना नाल मेरे कोई चले नाल मेरे कोई चले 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 वहुआ जबर्दस सोंगा के ने जफरिक्बाल जफरी साब में मजीद नालना लेक्षा में दी अर्दू तसराइकी नाल आज जफरी साब आई वेठे ने नाल अर्फां उड़ू ज़्यादा बुले सुं क्योंके और सम्मझ दे का सारी जबाना को हैं सब लेंग्विज को ले सब लेंग्ह जबानाक यजफ ठ्रफ कर दिंखर रहीड हैं animal अफल ती यार लेर्निक यड़फु ने कोई अभी साउनके हैं अब यकशागा उन्हों से आप भी मासिवाला फैमिस प्वापिलर सिंगर दिलकष अवाजवाले सिंगर तो आपने वी इसको आपने वॉल्यम में पहले प्रिपरेशन की है और मैंने आफ डिसाइडिड के मैं अताला न्याजी खान साथ से बात करूंगा हलांके यह सब ने गाया है लेकिन आपदा परवीन साहिबा ने बारा साल पहले यह कलाम गा दिया था जी जी तो उसके बाद क्यूंके कुछ ऐसे होते हैं लोक विर्सा जो हוטा है जो बड़े शायर होते हैं उनके कलाम सारे लोग पढ़ते हैं और क्यूंकि एक एक इस्जट की और अनर की बात है ना बिल्किल बिल्कुल जैसे हम नाथ शरीप पढ़ते हैं तो ऊसमें कोई कि आप यह व्लह राइट स्का है तो तो इसी तरह जो आच्छे कलाम हो पढ़ते हैं वो सब पढ़ते हैं जी शेवास कलंदर है इसमें को इसी को इश्यू नहीं होना चाहिए कि क्यूं यह है लेकिन फिर भी समटाइम ऐसा होता है कि ड्यू टू कॉपी राइट एक्ट कुछ लोग यह समझते हैं कि शायद उनकी पापुलरिटी को हम स्लो डाउन कर देंगे तो ऐसा नहीं होता उनको तो अल्ला ने जो इज़त देनी थी वो दे दी दे दी बिल्कुल ठीक है ना तो यह उनके लिए भी ओनर की बात है कि हम उनके गायवे कलाम को गाएं बिल्कुल बिल्कुल तो यह उनके लिए एक समझने के ट्रिब्यूट है गुड़ तो मैं इस कलाम को करूँ का इंशाला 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 मैं मैं अभाल एको कारूँ क्रमाशला ऐसे बहुत इस अच्छा गाया है ऐसे जाफर्ए एख बाल जाफरी शाब आप मुझे एक और सांग सुना अदें दिश्ट हमारा इंश्रकव कॅन सा है हमारा जी मे चैनाज साहबा, अल्हाने जननत नसीब करे, मेरे साथ बहुत ज्यादा शोज उन्होंने किये हैं, तो ये उनका गाया हुआ गीत है, बहुत अच्छा खुबसूरत मेलोडी है, और जब मैंने एल्बम में गा दिया था, तो उन्होंने बहुत मुझे गले लगा के प्यार किया तो बाज गाने ऐसे होते हैं कि वो इतना पब्लिक की नजर से गुजरते नहीं है, जब वो ओडियो के सेट में आया, तो ओडियो के सेट की जो पब्लिक है, वो मासिज में है, आम जनरल पब्लिक, तो जब हर जगा बजा, उन्होंने देखा है तो गाना दोबारा से मेरे तो कुछ दोस्ट भी मुझे ऐसे बुलाते हैं, भाइमाना क्या हाल है तो कुछ तोसें आर्मी में हैं वो मुझे बुलाते ही बहीमाना इसके रीजन में आपसे सॉंग के बाद पूचूंगी अभी बिल्कुल भी बरदाश्ट नहीं हो रहा मेरी पबलिक को भी और दिल कर रहा है आपका अच्छा सा सॉंग सुने अब लेगा आपकोश्ट नहीं है जूचुक्क प्लते निगए यादा मेरिया वे तुँ आप वी नहीं आया नामा खात वी नहीं पाया राताँ चानलिया लगड अनेरिया वे बैमाना उलते निगईया यादां मेरिया बैमाना उलते निगईया यादां मेरिया कर ला बनां दितtit थे ततम हु कर दो त Begin थे खुड़ से तर बन भूम अ सक जवा री प्रसनित केसफ लिख दे अखिर विज जे तु नईयों आनावे रुस जांगी मैं वी खात होर नईयों पानावे लिख दे अखिर विच जे तु नईयों आनावे रुस जांगी मैं वी खात होर नईयों पानावे मुक जाएगी पहली वोसे मिलेगी चंबेली जिसे होनगियां मिस्दियां तेरी आवे भई माना पुल तेनी गईयां यादा मेरियां भई माना पुल तेरी गईयां यादा मेरियां पुल तेरी आवे भई माना थांगी जाएगी पानावे एक गाल हो और लिख बड़ी दुख वाले वे अखियान ने मुख तेरा वेखे अनई हाली वे एक गाल हो और लिख बड़ी दुख वाले वे अखियान ने मुख तेरा वेखे अनई हाली वे सुझे पल काने वेडे रातक देने मेरे अखियान ने मुड़ी का मेरू तेरी आवे बैमाना पलते निगयान यादा मेरियान बैमाना पलते निगयान यादा मेरियान बुलते निगयान यादा मेरियान दिल दा जानी सेयोनी मेरे दिल दा जानी दिल दा जानी सेयोनी मेरे दिल दा जानी वेकोनी मुख मोड गया जे तक कोनी दिल तोड गया जे सेयोनी मेरे दिल दा जानी सेयोनी मेरे दिल दा जानी ओ जान्दा जे टूरेया तोल जेडा बैंदा सी रोणे देखे चल्लेया अजदा जेडा रैंदा सी सेयोनी मेरे दिल दा जानी सेयोनी मेरे दिल दा जानी अज़ मेरे जान्दा जानी तेनू कदी मेन्यों लांदीना सोने आतो खे बाजा तो खा तेरा खांदीना हाई नी हुण मुकर गया जे लाके नी उतोड गया जे दी सा यो लिए मेरे दिल दा जानी दी ता जानी दिल दा जानी दे दानी वह सा योनी मेरे दिल दा जानी अचा इन तू पहले तूसा मेंग सुनायावे सोंग बाहिमान जी तो साथ उर्द्वेज गाल कर सकते हैं, बाई माना, कहा हो, बाई माना, इधर आचाए भी, बाई माना, यह करना है, यह क्या स्टोरी है, मुझे बताई हैं, क्या स्टोरी में? बाई माना, जो बहुत, जिनका लविंग एरिटूट होता है, तो वो फिर, obviously, people who they really love you, they really feel like calling you with loving names, तो यह किसम का लव नेम बन गया, लव नेम, तो बहुत सारे फ्रेंड्स हैं मेरे, जो मुझे जब कभी मूड में होते हैं, ओए बाई माना, ओए बाई माना, यह लव नेम ब लव नेम तो बहुत सारे हैं, लव नेम एक तो आपका, I think your love name, Zafri, your love name, Baimana, Zafri, Zafri तो जो है न, वो शो बिसका एक निक नेम हो गया, निक नेम है, Zafri, तो बाकी love name, मैं बताऊंगा, ने, वो secret है, secret है, आपके कितने secret है, आपने सिंध वाला secret रखा, आपने यह secret रखा, Zafri, Iqbal Zafri साथ, आप मुझे यह बताएं कि आप married है, यह भी एक secret है, कैसे, मासद, बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं, जो कि आप चाहते वे भी उसको disclose नहीं कर सकते, so I really don't feel like, you know, तो समझें कि वो भी गई है, समझें नहीं भी हुई, वो कहते आप एना जिसने शादी का लड़ओ खाया तो बच्ताय जिसने नहीं आगा तो अपर अफर्ति चाहते बढ़ तो आपने पिर किसी औप बहात नहीं लगाया वो मिठाई का डिबा चाहाः चाला गया है, अच्छा आपकी एच कितनी होगी तक्रीब हैं, और फॉर्टी से अ फोटी जी हो सकते हैं मैंने कमी बताई हो चलने कोई बात नहीं लेकिन फिर भी मार्शला आप लेकिन जो समझदार बैठे होंगे ने यह प्रोगैम देखने के लिए वो समझ जाएंगे वो समझ जाएंगे ना कि एक्शुल कितनी है अच्छे मैंने फिट कैसे रखा हुआ तो एक और दो वह बात नहीं है मैं अच्छी पाबंध हूं मैं नमास पढ़ता हूं पांच वक्की माशाला और में सुबह सवेरे उठता हूं चार बजे गुट नो मैटर वट हैपन लेकिन मैंने चार बजे उठना है सुबह ठीक है अधान होती है थोड़ा लेट होती है मै करके, कुरान शरीफ पढ़के, सुभानला, सारी बड़ी-बड़ी सूरते मुझे जबानी याद है, माशाओला, ठीक है, तो सब करके, इसका बेसिक एक वो है, कि आप जब उठते हैं, तो आपके एक बॉडी की एक्सराइस होती है, आपका जो लेजिनेस है, वो खत्म हो जात है, बाकि यह नहीं है, कि एज गुदरने के साथ बहुत सारी वीकनेसिस आजाती हैं इनसान के अंदर, जो कि इनसान को खुद को पता होता है, बिल्कुल ऐसे ही है, जब आप हमारी एज पे पहुंचेंगी ना, तो फिर आप, मैं तो बहुत मुड़ी हो जाओंगी, तो बस इनसान के अपने कैरेक्टर पे भी होता है, कि आप जैसा बहुत करते हैं, दूसरों के साथ, अखलाग के साथ, अच्छे किरदार के साथ, आप लोगों के साथ मिलते हैं, बहुत करते हैं, वो अल्ला ताला आपके चेहरे पे, जी बिल्कुल, नजर आता है, जी बिल्कुल, तो मैं ये नहीं कहता कि मैं बहुत शरीफ हूँ जी विलकुल विलकुल लेकिन ये चेहरा एक खुली किताब है अगर कोई समझदार इंसान से पढ़ना चाहे तो अचा आपने मेरे क्वेस्टन का कोई भी आपने आंस नहीं दिया कि आपको कभी किस से लव हुआ? लेकि सब इंसान को होती है हुआ था ये लेकिन वही था वो लड़ू जो कैनेडा चला गया वो एक्शली मेरी मदर ने बहुत साड़े सैंक्नों बच्चों को कुरान पाग पढ़ाया माशा आलला हम लोग बड़ी हमारी रिलीजिस फैमिली है सारे हाफिजِ قुरान है मुझे बाइशाल्ला मैं अकेले ही आगया म्यूजिक में बाइचांस तो मुझे कोई सपोर्ट नहीं ती पोर्ट नहीं थी फैमिली से बिल्कل सपोर्ट नहीं थी मेरी कमाई को कोई हाथ भी नहीं लगाता था بिल्कل नहीं honestly speaking कोई नहीं हाथ लगाता था उसकी वज़ा ये है कि आज जिस घर में में रहता हूँ वो घर मैंने बनाया है माबाप की एक मजबूरी होती है कि अपनी उलाद के साथ उन्होंने रहना होता है ठीक है ना क्योंके वो उमर के उस हिस्से में पहुंच चुके होते है कि वो कोई घर बनाएं या कुछ ऐसा करें तो उलाद जो कर रही है उसी के साथ उन्होंने गुजारा करने लेकिन उनकी खिदमत बहुत की मैंने माशाला वो बहुत खुश थे मेरे से वो ख्यात नहीं है बहुत अच्छे पेरेंट्स है सब के माबाप अच्छे होते हैं बल्कुल ऐसे ही है लेकिन बहुत अच्छे बहुत कम होते बहुत दौाइं देते थे मुझे मुझे तो मकसद यह कि मैंने हर मुमकिन कोशिश की उनकी खिदमत करने की तो उसी का सिला है कि लोग अतनी महबत करते हैं प्यार करते हैं ये दुआइं है माबाप की आपकी मौदर नी कभी नी कहा के बेटा शादी कर लो ने बहुत कहा कौन मा नी कहेगी या कौन बात नी कहेगा लेकिन एक बड़ी फैमिली थी हमारी मैं आपको अब ये सारी जो बात हुई है तो मैं आपको बता दो मेरी पांच बहने थी और हम चार भाई पांच बहने और चार भाई जी, मॉम डैट, 11 persons in the family जिसमें से पांच बहने, चार भाई मशाल consider लेकिने कौन family के अंदर, फैमिलीज के अंदर, ठीक है? उन में यह होता है, बेसिकली जब एक बंदा आपका कमाने लग जाता है, तो बाकि सारे बैट जाते हैं. सही. जब एक कमाने लग जाता дав a fuade baky नहीं करते एक असरा मिल जाता है ना उनको ना तो मैंने मुझे ये ओनर है कि मैंने अपनी बेहनों की शादियां की है उनकी complete education भाईयों की शादियां की है ठीक है अपना घर बनाया तो मसद अपनी जिंदगी की एक इनसान की एक उलाद की जो responsibilities होती है ना वो मैंने पूरी की ह हैं अपने माबाप के लिए एक कहीं ना कहीं कमी तो रह गई होगी ना यार मेरी भी आउलाद होती मेरी भी वाइब होती है वो अलाद जो है वो भाई बहनों के जो बच्चे होते हैं ना I mean they are just like your own kids के जब आप उनकी growth करते हैं उनको raise करते हैं उनकी education का अभी भी मेरी बहन इनों के बच्चे हैं यू ऐसे में हैं और माशाला सारे grown-up हो गए हैं और पाकिसान में भी हैं they are just like our kids हमने तो उनको अपने सीने पे सुला के गोदों में खिला के बड़ा किया है तो अपनी उलाद की तरह ही है ना जी माशाला हमारे बच्चे होते तो वो भी इतने बड़ सांग जी ये बासित नईमी साथ का अब हमिसाब चीक है बासित नईमी साब चाल वर्च की जुबान के बहुत खुबसूरत आर्डिस्ट है बिलकल बिलकल और मेरे दोस्त हैं अच्छा जी तो उनका ये गाना मैंने नेट से लिया है हुँँँए और ये में सना अगी आसादे हाल सजना देखवन आसादे हाल सजना देखवन अपनी अखियान आल सजना देखवन अपनी अखियान आल सजणा देखवनू आसादे हाल सजणा देखवनू अपनी अखियान आल सजणा देखवनू पीला पत जण दे पता रुत थी गया पीला पत जण दे पता रुत थी गया चेहरे दा रंग लाल सजना देखवन चेहरे दा रंग लाल सजना देखवन आसाडे हाल सजना देखवन आसाडे हाल देखवन थल्ला विच रुल गए ओमेडा रांजना तेरी थीर सेयाल सजना देखवन तेरी हीर सेयाल सजना देखवन उन्षवन उन्षवन दे सकेता आप आगे जवाब डे लोग कर दे सवाल सचना देख वन लोग कर दे सवाल सचना देख वन दे सवाल विच प्रुन गए ओ मेठा रांजना थल्ला विच रुल गए ओ मेठा रांजना तेरी हीर सयाल सचना देख वन तेरी हीर सयाल सचना देख वन तेरी हीर सचना देख वन देख वन देख वन देख वन अब्स देख प्रुन जीन्दा मिल वंज आके मेहबूब हाश्मी हो या बचन मुहाल सचना देख वन तोड़ा बचन मुहाल सचना देख वन आसादे हाल सजना देख वन आसादे हाल सजना देख वन अपनी अखियाल सजना देख वन आसादे हाल सजना देख वन अपनी अखियाल सजना देख वन जबर्दस्त वेला थी जुके मेरे संगत शोदे संगतियों सारे कोल जिमे के बुण दिलकाश अवाज खफर रिकबाल जफरी साप सिंगर बहुं माशूर सिंगर बेठेन नाल अली ने सौंग सुन दे आसूं अच्छा Бजए संगतीयों के सारे कोल जफर रिकबाल जफरी साप माजूदें पहुं ही मशूर सिंगर और सारी खुश के समती है सारे को उन्हीं ते शर्रीफ गिना आए उन्हें पी महरबानी है जिस अपर ना जफिर इस आप ताडी बहुँ महरबानी है ंसा सारे को ते वुचछ तेपर कमें तर्फ गिनते आए तो आपना कीमती टाइम है मुझे महां से पूछ रही सबसे प्यारा बच्चा कौन सा है कोई एक बच्चा तो प्यारा होगा ना जो बहुत ज़्यादा आप सुनते होंगे मैडम जी को एक ऐसा सॉंग मुझे मैंने अच्छली मैं जब पाकिसान से बाहर शोर्स के लिए हम लोग जाते थे तो मुस्ली मैंने देखा है कि लोग मैडम नूर जहां के गाने बहुत पसंद करते थे तो देखें म्यूजिक का मतलब है एंटर्टेन्मेंट जे बिलकुल लोगों को खुश होना इंजॉई करना तो बाकि रोने दोने वाले गाने भी बहुत हैं बात यह कि आप किसी की खुशी में जाते हैं तो पीपल दे वुड लव तो इंजॉई यूजिक और तो उसमें मैडम नूर जहां के गाने बहुत मैं गाता था वहाँ पर यूएसे में अच्छा आपने कितने मुलकों में लोग उर्दू समझें इवें इवेंट्स किये हैं वह लोग तो ज्यादा तर यूएस गए हैं इंगलेंड गए हैं और जहां पाकिसान इंडियन ज्यादा हैं लोग वहीं पे कैनेड़ा गए हैं और मैसिमम आइधिंग फाइफ कंट्री ज्यादा में भी गए हैं लेकिन वहां पर यह होता है कि ट्रांजिट में अच्छा अच्छा और कैनेड़ा मैं हैं हमारे मोसली हमारे बहुत सरे आर्टिस भी वहीं पर सैटल्ड हैं तो इसलिए और वो सारे लोग मैडम नूर जहां के गाने बहुत पसंद करते हैं आप लिकीन करें तो कोई गैधरिंग हो कोई हॉल में प्रोग्रैम हो तो लोग बहुत ज्यादा लाइक करते हैं पंजाबी गाने आप अपना जो जिस सौंग को आप सबसे जादा सुमते हैं अज़ाल आप ले लेके आप आए जो गाना वहां पर आंटियां भी पसंद करती है तो वह उंकल के और चला का फिए गाना है यी मैडम का गाना है जी केंदेने नेना हाई केंदेने नेना बहुत अच्छा बहुत अच्छा मेरे भी फेवरिट है केंदेने नेना तेरे कोल रैना केंदेने नेना मेरे दिलदा दिलदा तूँ हे गैणा केंदेने नेना तेरे कोल रैना केंदेने नेना जी करे कोल बेटी रा बेटी बेटी में तक दी रा जी करे कोल बेटी रा बेठी बेठी में तक दी रा माहिवे चन वे तेनो हो रिकली कैना कहन देने ने ना तेरे कोल रेना कहन देने ने ना आज एक्रार करनियां मैं तेनू प्यार करनियां आज एक्रार करनियां मैं तेनू प्यार करनियां माहि वे चन वे तेनू होर की कैना कैंदेने नैना तेरे कोल रैना कैंदेने नैना तू मिले कोल बैठी रा बैठी बैठी में तक दी रा जी करे कोल बैठी रा बैठी बैठी तक दी रा माहि वे चन वे तेनू होर की कैना कैंदेने नैना कैंदेने नैना कैंदेने नैना मेरा भी एफेवरिट सोंगे वैसे जिससे महबबत होती है वाकी ऐसे ही होता है नैना क्या वो दिली गहराता है बैठे रहो सरकार उटके ना जाओ जी जी बिलकुल सरकार को बाद में जूतियां भी बड़ी पढ़ती नेनी जिनसे महबबत और अदब तो मकाम होता है उन्पे जूतिया नी तो महबबत करने वालों कोई बढ़ती है ना ज्यादा अच्छा ये बात है तो इसलिए बी केरफुल अच्छा जफरिक्पाल सफरिश आप एक मेरा फेवरिट सोंग है जद हॉली जी लेंदा है मेरा ना जी जी वो मेरा भी मैंने बताया ना वो यूएसे में आंटीयों के ये कुछ गाने बड़े फेवरिट हैं लेकिन यंग के भी आजकल फेवरिट है क्योंकि ये नूर जहां के जो शाइरी है ना जो नूर जहां का जो पॉर्टर था शाइर था जी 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 तूए वो मतलब इतनी सदा बहार सौंग लिख गया शाइरी कर गया कि वो आज कल के बचचे आप देखे ना ट्रेंडिंग में सौंग जो जाते हैं बच्चे उठा के वो सौंग गाते हैं अक्सर मतलब छोटे चोटे चोटे बच्चे मैं देखती हूं आज कल माशाला बारा तेरा पंदरा बीज साल के बच्चे भी नूर जहां के सौंग उठाते हैं वो हिट जाते हैं मैं अच्छी तरह याद है कि जब हम शोट पे जाते थे तो तीन चार पांच गानों की फरमाईश जो होती थी ना उसमें एक वो था सानुनेर वाले पुलते बुलाके और एक जदो हो ली जई लेना मेरा ना और एक कैंदे नेना कैंदे नेना और इस टाइप के गाने थे सही होनी मेरा माही मेरे पागी जगा मरे आ गया अब जदो हो ली जी लेना मेरा नाम ये तो नुजांग के बाद भी इतने सिंगर्स यंग सिंगर्स ने भी गाया है माशायला बहुत ही टू है और प्लीज आप मुझे अपनी खुबसरत दिलकश आवाज मेना ये सुना दे जद तो होले जेई लेने मेरा नाम मेरा नाम सुनिये तो कूक मेरी, सुन कदी हूक वे, सुन कदी हूक वे मेरे नाले हो जया, करना सलूक वे, जिंदड़ी मलूक लेटी, उठके ना फड़ मेरी बां, मैं था मर जानिया, मैं था मर जानिया हाए, हाए, वे जदों होली जै, लेन मेरा ना मर देवादे चुठे, चुठा हुंदा प्यार वे, चुठा हुंदा प्यार वे, करके मुहपता, कोल जान दे हार वे, हुंदा बुरा हाल, जदों केंदियाने मैं नुसकियां, मैं था मर जानियां वे, मैं था मर जानियां हाए, हाए, वे जदों होली जै, लेन मेरा ना मेरी सुन कदी उखवे, सुन कदी उखवे मेरे नाले हुझे आ करना सलूक वे जिन्दडी मलूक टी उटके ना फड़ मेरी बां मैं था मर जानियां हुए मैं था मर जानियां हाई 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 वे जदोंगोली जई लेन मेरा नाल माशाला बहुत अच्छा सोंगा है अपने और मेरा फिर्ट सोंग है और मेरा फिर्ट सोंग गाने के लिए बहुत शुक्रिया नहीं नहीं, you are most welcome वेला थी चुके मेरे लाइव शो, संगत दे संग्तियों, मेरे दोया बलोद दे संग्तियों वेला थी चुके छोटे जे वक्फिता किते ही नहीं नाल नाल रवाए चुदी ब्रेक लाल मेरी पत्त रखियो बला जुले लालन सिंद्ड़ी दा सेमन दा सिंद्ड़ी दा सखी शाहबाद कलंदर दमा दम्मस्त कलंदर सखी शाहबाद कलंदर अली दम दम दे अंदर लाल मेरी, ओ, ओ, लाल मेरी चार जानाघ तेरे चार जाराग तेरे बलन हमेशा पंजमा बालन आई पला जुले लालन सिंद्ड़ दा सेमन दा सिंद्ड़ दा सेमन दा सखीशाबास कलंदर तमा तमस्त कलंदर सखीशाबास कलंदर अली दम दम दे अंदर लाल मेरी, ओ, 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 लाल मेरी पीरा वे तेरा पीर, सब्दा वली ये पीरा वे तेरा पीर, सब्दा वली ये लख बस दुल्ला है नाम अली ये दमा दमस्त कलंदर सखीशाबास कलंदर लाल मेरी, ओ, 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 लाल मेरी चार चराग तेरे बलन हमे चार चराग तेरे चार चराग तेरे बलन हमेशा पंच्वा में बालन आई बला जुलिलालन सिस्ड़िदा सेमन दा सिस्ड़िदा सखीशाबाद कलंदर तमा दमस्त कलंदर तमाद मस्त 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 कलंदर हुआ हुआ है माशाला पहुँ अच्छा कलामे और एक्यकुन अभासी शाबास लाल कलंदर अलीदा कलामे और वैसे मैजा इना चीजां समने दी भी धेगा और वैसे तुसा आज कलाम आखे कल मैं शाबास कलंदर में दी भी या माशाला जी अच्छा आप मुझे अब हम अर्दो में बात करेंगे ताकि आपको मुश्किल नहों जी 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 जफर इकबाल जफरी साब आप ने ये पिर गाना क्यों छोड़ दिया फिल्ड क्यों छोड़ दी क्या इश्यू था माशालाव इतने अच्छी सिंगर हैं देखें मेरा स्टेशन बेसिकली कराची था जी बिलकुल, क्योंकि जितने भी रिकॉर्डिंग स्टूडियोस थे वो सारे कराची में हैं, मुजिशन्स, चैनल्स, एवरिफिंग, क्योंकि हमने यही से स्टार्ट किया, और यही पे ज्यादा पब्लिक में या चैनल्स पे, स्टूडियोस में, सब जगा यही जो भी था ज जाहे जंगल में आपका घर हो, इनसान वही जाता है, बिलकुल सही है, ठीक है ना, और फिर बात यह थी के, वो जो बीच का जो फासला है ना, उसने बहुत डिस्टर्ब किया, आना, जाना, आना, जाना, आना, जाना, तो इनसान को यह होता है कि, I wish if I would have a house here, कराची में भी कराची आना, आपको पता, इस कोई स्पेस है, जी, और फिर अपना कोई ऐसा घर नहीं, कोई ठीकाना नहीं, तो आपको, obviously, आपको हर चीज को रेंट पे हायर करना पड़ता है, तो वो एक ऐसा इशू था मेरे लिए, कि मेरे लिए बहुत डिफिकल्ट हो जाता था, जब त हंडर्ड्स और थाउजन्स और रुपीज उसके ओपर स्पेंड हो जाते हैं, एक दफा आने पर, जाने पर, क्यूंकि आपको एक सेट अप करना होता है, एक घर लेना होता है, एक घर लेना होता है, उसमें बिस्तर है, कुर्टन है, चूला है, वर्तन है, everything, लिविंग के ल चल्ली, यह तो बहुत अची बात है, मतलब, मेरे नसीब में था, आप मेरे शोर में बैठेंगे, एक्चली, मैं अब दुबारा से, मैं स्टार्ट कर रहा हूँ, और यह जो सराइकी गाने, जो पंजाबी मैंने गाए है, बेसिकली, आज देखें, यह मेरा फर्स्ट शोर है सराइकी लैंगविज का, तो अब जो मैं नई शायरी लिखवाँगा अपने लिए, तो उसमें आवियसली मैं हर चीज का ख्याल रखूंगा, म्यूजिक का भी, तलफुस का भी, हर चीज का, तो इन्शालला वेरी सून आपको एक वड़ा खुबसूरत ट्रैक सुनने को मिल इन्शालला वेरी सुचल मीडिया तो डेफिनिटली मिलेगा ही, तो इन्शालला दौा कीजिएगा, जी बिलकुल ऐसे ही है, इन्शालला अला करेगा बहुत ही आपका अच्छा सोंग, हम दोबारा सुनेंगे कोई न्यू सोंग, आपने हमारी बातचीत में एक सोंग का नाम यह भी गाना USA की आंटियों को बहुत पसंद आता था आप आंटियों का नाम ना ले मैं भी लड़कियों लड़कियों को भी बहुत पसंद है कुछ शायरी ऐसी पाकिस्तान के यह वो गाने हैं म्यूजिक है कि जो के अनफोगेटबल है और मैडम नूर जहाने तो बहुत ही अच्छा इनको गाया जी बिलकुल और यह सदा बहार सौंग्स हैं हमेशा चलने वाले हैं तो अब सुना दू आपको वो उसमें वो जो अंत्रा उड़िदा दू बट्टा मेरा मनल मनल दा सुना दिजी सानु नेर वाले पुलते बुला के ते खरे माही कित थे रह गया सानु नेर वाले पुलते बुला के ते खरे माही कित थे रह गया कि थे रह गया अनुनेर वाले पुलते भुलाके उड़ता दुपट्टा मेरा माल माल दा दिल उत्य जोर चननने युचल दा आवे का मनागी में हाथ जोड के आई वे तुपशा की था केडी गल दा सानु प्यार वाली पॉड़ी ते चड़ा के थे खर माई कि थे रह गया तनुनेर वाले बुलते बुलाके उठ दे कंपार्यान दिल दियाँ सुन सुनके उठ दे आपार्यान दिल दिंआ सुन उठीः ले घंके दिले लब इवे में गिन गिन थे आनू प्यार दे तुले के वीच पाए हरे मा ही इत ते रह गया तनू झैर वाले पुलते बुलागे जब आता है यो पिसे बचो बैट यजराएंतियों कोई ऐसी शरार्ट jय ऑ याद 20 वहत ज्याद़े मेरी मदर से मुझे बुड़े मार पढती था। हई धंडे सोटियों के अब अब मुझे आपकी ममा ने कभी किया बड़ी पढ़ती थी मैं बता रहा हूं ना अच्छा वो एक्षिली मैं होता यह था कि कोई समान लाने के लिए पैसे दिये बच्चे थे ना तो खेल में लग गए समान लाए नहीं और फिर याद आया तो लेके आए देर हो गई दो गंटे गुदर गए तीन गंटे इतनी लेजी खेलने के मामले में नहीं तेज़ तो असल में जो महलों का माहौल होता है आपको पता है वहां बच्चे सारे आपस में बिल्कुल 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 बहुत वह सिस्टम हो गया ना सुसाइटियां बैंगलोज और यह बिल्कुल बिल्कुल तो पहले तो यह तो ना इंगलेंड से आया था कोई शोज करके ना तो बड़े अच्छे खुबसूरत क्रिस्टल के कुछ वो डेक्रिशन पीसिस थे जो सेंटर टेबल पे रखते हैं तो अब वो ना मेरी मदर मुझे कह रहे हैं तो मा जाओ अच्छा मैं इतना वो था पत्थर उठा के ना अं अपने घर में अच्छा अपने घर में अपनी मदर को चिडा रहा है तो वो वो अंदर जो क्रिस्टल की वो चीजे रखी हुई थी ना तेबल पे उसको जाके पत्थर लगे और वो तूट गई बस पिर वो कुट लगी मुझे के जिसकर के ठीक ठाक कुटा माने बड़ी कु अच्छा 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 आपकी एजूकेशन आपने गाँ तक मैंने ग्राइजुशन किया कराची उनिवस्टी के बाकी एक्सपिरियंस है सबसे ज्यादा डिफिकल्ट आपको कौन सी क्लास लवी मैं मैं बड़ा पूर था मैं यह वरी पूर पसिंग मांक्स ही आये थे बस बस अला की लेकिन इंगलिश में अच्छा था गुट इंगलिश में अच्छा था एकॉनमिक्स में मैंने किया इंटरमेडियर गुट तो ब बाकी सब्जेक्ट भी लेकिन यह था कि सेकंड डिविजिन में मैंने पास कर लिया था अच्छा माशाला ठीक हो गया जफिर इकबाल जफिर साब आप हमारे शो में आए हैं आज आपसे गुट गु करके बहुत अच्छा लगाए मुझे और आपका बहुत शुक्रिया आप अपने अपने इतनी कीमती टाइम में से आपने कुछ टाइम हमें दिया और हम खुशर बहुत ज़्यादा शुकर गुजा रहे हैं आपके चाहने वाले आपको देख रहे हैं हमारे संगर शो के जो संगती हैं हमें देख रहे हैं आपको मतलब आपने काफी स्पेस दी है जोसे कि आपने का सब आपसे महबबत करते हैं, एक्टरस से सब महबबत करते हैं, हमारा टाइम हो चुका है, जाने का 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 को मैंसे देना चाहिता हूँ जी जी मैं सबका बहुत शुकर गुजार हूँ, everybody, people behind the cameras, everyone, lights के लोग, director, producer, everyone, thank you so much for being calling me to, मुझे अपने शो का हिस्सा बनाया, आपने, I really appreciate your great concern, thank you so much once again, और अपने audience का, and everybody who they are watching this show, I love you all, and अपना बौत ख्याल रखे, stay blessed, and I love you all. जी, मेरे संगे शोजे संगती हो, जफर इकबाल, जफरी साब को, और अपरे जोया बलोच को, इजाज़त दे सो, अलाहाफिज, जी सो, मसलाबे. छिसे भीर श्चैना, पैसजदी तासवीर तरी , मरदिल देशी शीशे पैसजदी तासवीर तरी, मेनु रब ने बनाया तेरे ले वे में अदला तो जागीर तेरी विर दिल दे शीशे विच सजना पैसा जदी ये तस्वीर तेरी मेनु रब ने बनाया तेरे ले वे में अदला तो जागीर तेरी मेरे दिल दे शीशे विच सजना मेरे नेन ब्याजे दर्जना मेनु रज रज सजना वे खड़ दे मेरे दिल दे शीशे विच सजना पैसा जदी ये तस्वीर तेरी मेनु रब ने बनाया तेरे ले वे में अदला तो जागीर तेरी मेरे दिल दे शीशे विच सजना तो जागीर तेरी मेरे दिल दे शीशे विच सजना तो जागीर तेरी मेरे दिल दे शीशे विच सजना तो जागीर तेरी मेरे दिल दे शीश शे शे विच्च सजना